कोरोना हमारी से निज़ात पाने के लिए दुनिया भर के तमाम देश वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं और उन सब के बीच रूस ने बाजी मारी है और रूस का बनाया गया वैक्सीन दुनिया का पहला कोरोना वैक्सीन बन गया है हाल ही में खबरे सामने आएं थी कि 12 अगस्त को रूस के इस वैक्सीन का रेजिस्ट्रिशन करा लिया जाएगा और अब रूस के राश्पती व्लादिमेर पुतीन ने घोशना की है कि हमने कोरोना की सिरक्षित वैक्सीन बना लिया है और देश में रेजिस्टर्ट भी करा लिया है मैंने अपनी बेटी को पहली वैक्सीन लगवाई है रूस की वैक्सीन गैम कॉविड वेक लियो को रक्षा मंत्राले और गमलिया नेशनल सेंटर फॉर रिसर्च और एबडीमोलोजी और माइक्रो बायोलोजी निमल कर तयार किया है अपने अब तक के सभी परिक्षण में ये वैक्सीन सफल रहा और आखरकार इसकी रेजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी अब पूरी हो चुकी है सितंबर में इसका निर्मान कर अक्टूबर में इसे लोगों को दिये जाने की योजना पर काम किया जा रहा है रूस के रक्षा मंत्राले के मताबिक वैक्सीन ट्राइल के परिणाम सामने है उनमें बहतर इम्मुनिटी विक्सित होने के प्रमाण मिले है दावा किया कि किसी वॉलिंटियर में नेगेटिव साइड अफेक्ट देखने को नहीं मिले रूस ने ये भी दावा किया कि उसने कोरोना की जो वैक्सीन तयार की है वो क्लिनिकल ट्राइल में 100% तक सफल रही ट्राइल की रिपोर्ट के मताबिक जिन वैक्सीन दी गई उनमें वैरस के खिलाफ इम्मुनिटी विक्सित होई है वहीं अमारिका और ब्रिटेन रूस की वैक्सीन पर विश्वास नहीं कर रहे और उन्होंने रूस पर फॉर्मुला चुराने का आरोप भी लगाया है महीं डब्लियो अचो का भी कहना है कि वैक्सीन कोरोना का राम बान इलाज नहीं हो सकता लेकिन अब तक आए नतीजे में रूस का वैक्सीन सभी पढ़ाओ पर सफल रहा है और अब रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी पूरी हो गई है जहां रजिस्ट्रेशन के बाद राश्वती की बेटी को पहला वैक्सीन लगाया गया और अब इस वैक्सीन को जल्द ही लोगों तक भी पहुचाया जाएगा और रूस का वैक्सीन दुनिया का पहला कोरोना वैक्सीन बन चुका है आप देख रहे हैं घमासान.com और भी नियूज अब्डेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें